Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of bas5minute। तो आज के बस 5 मिनट में हम बात करेंगे beaver blood moon के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं आखिर beaver blood moon news में क्यों है। देखिए, टुडे एट्थ ऑफ नवंबर को आज कहा जा रहा है कि Total Lunar Eclipse का सिचुएशन बनने वाला है, फिनोमिना बनने वाला है और इसके साथ ही साथ blood moon की भी फिनोमिना होने वाली है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है समझना कि आखिर लूनार इक्लिप्स क्या होता है, पूर्ण चंद्र ग्रहण क्या होता है या फिर blood moon वाली सिचुएशन क्या होती है। उन सारी बातों को इस video में हम डिस्कस करेंगे, समझेंगे आखिर इसे beaver blood moon क्यों कहा जा रहा है। देखिए, इससे पहले अगर हम बात करें blood moon की तो इससे पहले ये फिनोमिना हुई थी मई 2022 में। मई 2022 में ऐसी फिनोमिना बनी थी जिसमें कहा जा रहा था कि आने वाले टाइम में भी blood moon का सिचुएशन बन सकता है, मीन्स नवंबर में ऐसा बनने वाला है। तो आज एट्थ ऑफ नवंबर को ऐसी फिनोमिना होने वाली है। और इसे अगर हम बात करें कहाँ से देखा जा सकता है, तो इसे ईस्टर्न एशिया का जो पार्ट है, खास करके नॉर्थ ईस्ट एशिया इंडिया की जो एरिया है वहाँ से ईस्टर्न एशिया हो गई, ऑस्ट्रेलिया वाला कुछ पार्ट हो गया और फिर नॉर्दर्न अमेरिका जो है यहाँ पर इसे पूरी तरह से देखा जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जरा समझते हैं आखिर ये लूनार इक्लिप्स होता क्या है, जो पूर्ण चंद्र ग्रहण होता है, जो Total Lunar Eclipse की हम बात कर रहे हैं, आखिर ये होता क्या है। देखिए, सिचुएशन क्या होती है कि हम सभी को पता है कि जो moon है वो अर्थ को सर्कल लगा रहा होता है और जो हमारी अर्थ होती है वो सन को सर्कल लगा रही होती है, चक्कर लगा रही होती है। ऐसी सिचुएशन में कभी कभार क्या होता है कि सन, अर्थ और जो moon है तीनों के तीनों एक डायरेक्शन में स्ट्रेट लाइन में आ जाते हैं। तो क्या होगा कि जो सन का लाइट है ये पूरी तरह से moon पर नहीं पहुंच पाता है और इसी सिचुएशन को Total Lunar Eclipse कहा जाता है। कुछ जो moon होता है पूरी तरह से डार्क दिखने लग जाता है और इसी को हम पूर्ण चंद्र ग्रहण की सिचुएशन कहते हैं। ऐसा रेयर होता है, बहुत कभी होता है कि जो पूरी तरह से एक स्ट्रेट लाइन में हो सकता है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि जब ये कोई जरूरी नहीं कि जब इसे अर्थ सर्कल लगा रहा हो तो हो सकता है moon इस पार्ट में हो सकता है, moon इस पार्ट में हो सकता है, बट जो कभी कभार सिचुएशन बनती है स्ट्रेट लाइन वाली, जिसके कारण Total Lunar Eclipse वाली सिचुएशन बन जाती है, मीन्स पूर्ण चंद्र ग्रहण लग जाता है। तो ये तो बात हो गई कि पूर्ण चंद्र ग्रहण क्या होता है। बट इसी सिचुएशन में कहा जा रहा है कि जो हमारा moon है ये blood moon होने वाला है। तो ये blood moon वाला कॉन्सेप्ट क्या होता है जरा इसको समझते हैं। देखिए, होता क्या है कि जब सन और अर्थ और जो हम moon है हम बात कर रहे हैं तीनों स्ट्रेट लाइन में आ जाते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में सन की लाइट ऑब्वियसली नहीं पहुंचेगी moon पे, बट इसमें कुछ जो लाइट होती है वो रिफ्लेक्ट करके moon तक पहुंच जाती है। इसको जरा समझते हैं कि आखिर ये कैसे होता है। देखिए, विज्ञान के विषय में हम सभी ने पढ़ा होगा। इसमें क्या होता है कि स्टार्टिंग के जो कुछ कलर होते हैं ये शॉर्ट वेव लेंथ के होते हैं। तो ये क्या होते हैं कि जैसे ही अर्थ के एटमॉस्फेयर में आते हैं यहाँ पर ये पूरी तरह से यहीं पर बिखर जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। बट जो लास्ट वाले कलर होते हैं, जो लॉन्ग वेव लेंथ के जो कलर होते हैं, खास करके ऑरेंज और रेड, ये कुछ मात्रा में यहाँ पर शैडो के पास यहाँ पर moon तक पहुँच जाते हैं, जिसके कारण जो moon होता है कुछ इस तरह कलर का दिखने लग जाता है, मीन्स रेडिश दिखने लग जाता है, ऑरेंज शेड में दिखने लग जाता है और रेडिश शेड के कारण इसे blood moon कह दिया जाता है। तो इस फिनोमिना को ही हम blood moon के नाम से जानते हैं। आप समझ सकते हैं ये कभी कभार ही सिचुएशन होगा कि जब blood moon वाली सिचुएशन बनेगी। और इसमें भी इस साल के जो blood moon है इसे Beaver blood moon कहा जा रहा है। Beaver blood moon कहने के पीछे कारण क्या है कि देखिए बेसिकली स्टार्ट होने वाला है नॉर्दर्न अमेरिका से, और नॉर्दर्न अमेरिका में क्या है, यूएसए में खास करके यहाँ पर एक स्टोरी है इससे रिलेटेड, blood moon की जो सिचुएशन है उससे रिलेटेड एक उनकी एक नेटिव अमेरिकन की एक स्टोरी है जिसमें इस सिचुएशन को beaver blood moon कहा जाता है। blood moon को बीवर कहा जाता है, beaver blood moon, क्योंकि देखिए बीवर को उदबिलाव के जानते हैं, हम सभी जानते हैं कि उदबिलाव को बीवर कहा जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में वहाँ के लिए बेसिकली इसे beaver blood moon कहा जा रहा है। तो हम उस डिटेल में नहीं जाते कि आखिर वो beaver blood moon क्यों कहते हैं, बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है समझना कि आखिर blood moon कैसे सिचुएशन हो रही है। अब बात आती है कि रेडिश जो होगा ये कितना रेडिश होगा, ये कैसे डिसाइड होगा। देखिए डिसाइड ऑब्वियसली होगा यहाँ पे जो एटमॉस्फेयर है अर्थ का, यहाँ पर सिचुएशन कैसी है, मीन्स यहाँ पर एयर पोल्यूशन कैसा है, डस्ट स्टॉर्म कैसा है, तभी तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर यहाँ पर लाइट पहुँच सकती है। तो इस पर पूरी तरह से डिपेंड करता है कि आखिर इसका रेडियस कितना होने वाला है। अब how rare कहा जाता है कि कितना रेयर है। देखिए जो साइंटिस्ट हैं अकॉर्डिंग टू नासा की अगर हम बात करें तो ऐसा कहा जाता है कि एक डेढ़ सालों में ऐसा सिचुएशन कभी कभार बनता है जब blood moon वाली भी सिचुएशन बनेगी और टोटल लूनार इक्लिप्स वाली सिचुएशन बनेगी। तो ये कभी कभार ही होता है। नेक्स्ट टाइम ट्वेंटी फाइव में होने वाला है, मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव में होने वाला है। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.